इस वक्त पूरे देश की निगाए और साथी साथ पड़ोसी देश की निगाए जो लगी हुई है वो लगी है भारत पाकिस्तान की जो भी संबंध है और भारत पाकिस्तान के बीच में क्या घमासान होगा क्या वार होगा युद्ध होगा या नहीं होगा अगर होगा तो क्या होगा इस पर पूरे देशवासियों की निगाए लगी है क्या आप समस्थे जिस तरह से हमारे दो जवानों को बेरैमी से वहां पर मारा गया है सीमा रेखा पर क्या इसकी वज़र क्या हो सकती है जब हम कुंडली का ध्यान करते तब और यह समस्या आगे चलकर अपने देश को हिंदुस्तान को भारत को पुरे भारत वज़ को कितनी समस्या दे सकती है बिलकुल देखिए राजेश जी जब हम की कुंडली का ध्यन करते है तो डेट सामने आती है 14 8 49 14 8 1947 रात के वक्त पाकिस्तान का जन्म हुआ है और 15 아ट 47 को हमारे देश का जन्म हुआ है और थसडे के दिन जन्म हुआ है मिथुन राशी है देखिए देश की कुंडली बनाना और उसके उपर अध्यान करना आम बात नहीं है इसको बहुत अच्छी तरह से बाकी यह लैमन न्यूस के माध्यम से ही आपको यह कार्यकरम देखने को मिलेगा क्योंकि इतनी इतना बड़ा रिस्क और इतनी बड़ी बात जो है यह कहीं और नहीं मिलेगी मित्रो एक बात समझ के ले लीजिए कि पाकिस्तान की जब हम कुंडली का ध्यन करते हैं तो काल सर्पदोश पाकिस्तान की कुंडली में है उसके उपर पाकिस्तान की कुंडली में चंदर और मंगल बार में घर में लगे हुए हैं यानि अमेरिका अगर 10 बिलियन डॉलर देगा तो भी अमेरिका के विरुद काम करेंगे और तीसरी बात ये है शुक्र बुद्ध सूरिय एकठे उनकी पाकिस्तान की कुंडली में लगे हुए हैं इस वक्त उनकी शुक्र की महादशा चल रही है जिसके कारण पाकिस्तान की अगर अपनी माली हालत देखी जाए तो वह बहुत अच्छी नहीं है